गुड मॉनिंग एस्ट्रेयन आभी क्लास वन में मैंने आपको कम पोजीशन पढ़ाई थी जिसमें आपको कुछ फिलिन दा ब्लैंक्स जो भुक वर्क था उसको मैंने करवाया अब आपको इसके आगे में आगे जो वर्क है उसको मैं करवाने जा रही हूं उसको भी आप ध् जा अपूस है री दा स्टोरी ओप ए फोक्स एन ए क्राउ एंसर दा क्वेसं डाको इस स्टोरी को पर ना है उसके बाद जो आगे को संसर दिया है उसको कमपलेट करना है तो पहले सबसे पहले हाम से स्टोरी को पर एंगे this is Mr.동 Sum यह एक कववा है जो इसका बीक जो है वो ब्लेक कलर का है और उसका फिदर इसका पंक जो है वो भी ब्लेक कलर का है यह एक फोक्स है और इसका तेल जो है काफी घनादार होता है और वो एक बहुती चतूर एनिमल होता है Mr. Krau is sitting on the branch of a tree he has a piece of meat in his bag अब क्या है Mr. Krau जो है वो बेर के साखा पर बैठा हुआ है और उसके चोच में meat का एक टूकरा है Mr. Fox see Mr. Krau Mr. Krau को देखता है he wants to have the piece of meat और वो चाहरा है कि वो मीट का टूकरा मुझे मिल जाए Mr. Fox tell Mr. Krau that is like his voice Mr. Fox Mr. Krau को कहता है कि तुम्हारा आवाज जो है उसको मैं बहुत ही पसंद करता हूं he request Mr. Krau to sing a song और मैं आपसे request यह बहुती करता हूं कि तुम जो हो एक काना गाओ Mr. Krau feels very happy but he is silly वह बहुत खुश हो जाता है लेकिन वह उससे एक mistake हो जाती है who even his beak to sing और वह अपने mouth को खोलता है गाना गाने के लिए अपने beak को अपने चोंच को खोलता है गाना गाने के लिए he made fall from his beak और वह उसके मुंग चोंच में जो मीट का टुकरा था वह गिर जाता है Mr. Fox picks it up and run away और Mr. Fox जो है उस piece को मीट के piece को उठाता है और भाग जाता है तो इस टन आपने इस कहानी से क्या सीखा इस कहानी से एही सीखा कि हमें अपने बुद्धी से काम लेना चाहिए किसी की भाकावे में नहीं आना चाहिए और इसी ये स्टोरी को पढ़के यहां कुछ filling the blanks दिया गया है जिसको complete करना है The crow is sitting on the branch of a tree. The crow has a piece of meat in his beak. The fox sees the crow. He wants that piece of meat. He is a clever animal. He takes the crow. That he likes his voice. तो इस ट्रेंट आपने उस स्टोरी को पढ़ने के बाद इसमें जो फिलिंदा ब्लैंक इस था उसको मैंने कम्प्लीट की है आप भी इस वीडियो को देखते हुए अपने बुक में सारे जो फिलिंदा ब्लैंक में जो वर्ट को मैंने भड़ा है उसको आप भड़ेंगे नेस्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे नेस्ट सब्जेट के साथ ओके बच्चों बाई